और ऐसे गायें लोड करी जाती है। ये गाड़ी राजस्थान जा रही है, वीडियो के शुरू में आपको दिखाया था। और अभी चार पांच गायें हैं जो इस गाड़ी में लोड करी जाएगी।
सर बस सही चीज़ तो ये है कि सर हर एक आदमी को ये चीज़ पता भी नहीं होती लोडिंग कैसे करते, जरूरी पता।
भी लोडिंग कैसे करनी है
जैसे ये तीन गाय लगेगी सर, आगे आगे तीन गाय लगेगी, ये आप इसमें मिलके खड़ जाएंगी सर।
आगे।
इसको ये प्रॉपर सीधा होना चाहिए सर। कई बार होता है कि ऊंचा हो जाता है, गाय फिसल कर कोई नुकसान हो सकता सर।
किसान भाइयों नमस्कार, malwa farm में आपका स्वागत है। ये वीडियो हम बना रहे हैं मन्नत dairy farm पे। दोनों भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको इनका फार्म दिखा देते हैं। ये इधर गायें सेल के लिए अवेलेबल है और कुछ गायें यहाँ से सेल हो चुकी है। और परली शेड आप देख सकते हो, इनके फार्म पे कुछ भैंसें भी सेल के लिए अवेलेबल खड़ी है। ये सभी भैंसें वहाँ तक बैठी है सेल के लिए अवेलेबल। और जो गायें यहाँ से सेल हुई है उधर उनकी गाड़ी लग चुकी है। ये गायें यहाँ से लोड हो रही है, आज शाम की लोडिंग है, गाड़ी बिल्कुल रेडी है। सबसे पहले हम आपको मिक्स गायें चलाकर दिखाएंगे जो सेल के लिए अवेलेबल है, जहाँ सेल हुई है। वीडियो शुरू करने से पहले नए किसान भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम आपके लिए अलग अलग पशुओं की वीडियो शेयर करते रहते हैं। हाँ जी नमस्कार जी, क्या हाल है जी?
नमस्कार जी, बढ़िया जी।
टोटल कितनी गायें और भैंसें अवेलेबल है?
सात आठ भैंसी हैं जी और दस बारह गाय।
सेल कितनी कर दी गायें?
गाय छः पाँच सेल की है सर कोटा के लिए, राजस्थान के लिए।
राजस्थान।
रसगुल्ले का काम है उनका, विजय ठाकर जी है।
ठीक है जी।
हाँ ये गाड़ी है सर,
ये गाड़ी लगी पड़ी है, कितने में गाड़ी हुई है? भाड़ा कितना है गाड़ी का?
ये गाड़ी हुई है बीस हज़ार में हुई है सर।
ठीक है। और कब आज शाम को लोडिंग है
आज शाम को लोडिंग है, बस वीडियो के बाद लोडिंग हो जाएगी सर।
जी? तो बाकी की बातें चलती चलती वीडियो में करते रहेंगे। सबसे पहले जो फर्स्ट नंबर पे गाय है सेल के लिए अवेलेबल है या सेल हुई है?
नहीं सर, ये सेल के लिए अवेलेबल है सर।
चला दो भाई गाय को। कौन से ब्यांत की गाय है?
सेकंड इलेक्ट्रिशियन की है सर।
दांतों में?
दांतों में चार आ, सर छः दांत है सर।
और कितने दूध की गाय रहेगी ये?
दूसरा थर्टी प्लस रहेगा सर, लेकिन हम थर्टी कह के देंगे आपको सर।
ठीक है, ये तो ब्रीड में है
हाँ टॉप ब्रीड में है सर। क्वालिटी वगैरह आप प्रिंट इसका सर, अडर क्वालिटी सारा कुछ सामने है सर।
जी।
कोई चीज़ बताने की मेरे को नहीं लगता कुछ बताने की ज़रूरत है सर।
और
ठीक, रेट इसका सर सेवेंटी है जी।
तरसेम भाई रेट गाय का सत्तर हजार।
हम इसको सर ऐसे लगा लो कि
लास्ट कितने तक छोड़ दोगे?
लास्ट छोड़ने वाला सर बस एक दो हज़ार होगा, ज़्यादा नहीं होगा सर,
सिक्सटी एट में छोड़ दोगे?
बस इतना ही होगा सर। और अडर क्वालिटी वगैरह सर, प्रिंट इसका ठीक है सर, और ब्रीड वगैरह सारी चीज़ आप देख सकते हो सर। कोई चीज़
तो मतलब ये कह सकते हैं कि ब्रीड भी आपके पास अवेलेबल होती है।
बिल्कुल सर, ब्रीड का बिल्कुल बिल्कुल सर।
क्रॉस में तो टॉप चल ही रहे हो जी।
और
तो किसान भाइयों, ये गाय सेल के लिए अवेलेबल खड़ी है, तीस लीटर दूध की गारंटी ले रहे हैं। रेट आपको बता दिया, सत्तर हज़ार की डिमांड है, दो हज़ार आपको लेस कर दिया जाएगा, सिक्सटी एट में गाय मिल जाएगी। इधर गाय सस्ते रेट की भी है, क्रॉस की भी, लेकिन ये ब्रीड वाली है जी।
वैसे इसने वैसे तो सर इस, इसने मतलब कि थर्टी प्लस देना है दूध, थर्टी फाइव लीटर के आसपास जाएगी, लेकिन हम थर्टी कह के देंगे सर इसको, क्योंकि कंप्लेंट आने की हम कोई गुंजाइश रखते नहीं अपनी तरफ से, ठीक है सर। और क्वालिटी वगैरह इसकी मिल्क वेन सर आप देखोगे, ठीक है, अच्छे से तो आपको क्लियरली पता चलेगा सर। ब्रीड वगैरह, प्रिंट वगैरह सर इसकी, इसकी फेस क्वालिटी, आंखों की सर, कानों की, ठीक है सर। आप देखोगे अडर की क्वालिटी सर, ठीक है, पिंक कलर का एड है, थोड़ा सा इस साइड थोड़ी सी वादी है सर।
जी इस Jersey का क्या बैकग्राउंड है जी?
सर दूसरे इलेक्ट्रिशियन में है सर ये,
सेल के लिए अवेलेबल है या सेल करी है?
वैसे सेल होगी सर ये, ये लोकल सेल की है सर।
राज Punjab में ही।
हाँ सर।
ठीक है, कितने दूध की रहेगी?
दूसरा ये फर्स्ट इलेक्ट्रिशियन में इसने सर दिया है ट्वेंटी लीटर दिए सर, इस बार ट्वेंटी प्लस देगी सर।
दांतों में?
दांतों में सर अभी ये छः दांत है सर।
और किस रेट पे सेल करी है?
ये सिक्सटी टू की सेल करी है सर जी।
ठीक है जी, Punjab वाली है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। बाकी quality sir, face quality, udder quality sir आप देख सकते हो, अभी आठ दस दिन की कच्ची है सर, ठीक है। और सारी मिल्क वेन, आंचल का प्रॉपर गैप सर, आंचल का देखोगे साइज आप, ठीक है, अडर क्वालिटी देखोगे सर, सारी चीज़ आप देखोगे आपको प्योर Jersey की है, कोई इसमें ऐसे नहीं कह सकते कि मिक्स है, किसी चीज़ का मिक्स नहीं है सर, ठीक है सर। और क्वालिटी वगैरह, फेस क्वालिटी, इसके कानों की, आंखों की सारी चीज़ देखोगे सर आपके सामने है सर। टॉप Jersey अच्छी ब्रीड की कह सकते हैं सर।
इस गाय का क्या बैकग्राउंड है जी?
सेकंड में है सर ये अभी
सेल के लिए अवेलेबल है या बिकी है?
ना सर, सेल के लिए अवेलेबल है।
दांतों में
दांतों में सर अभी छः दांत है सर, झूठ नहीं बोलेंगे।
कितने दूध की रहेगी जी?
हाँ जी सर।
कितने दूध की रहेगी जी?
दूध सर ट्वेंटी फाइव लीटर गारंटी से देंगे सर।
ठीक है जी, लंबा चला दो थोड़ा सा। और रेट?
रेट इसका सर सिक्सटी है। ब्रीड में है सर, आप देख सकते हो, हाइट वगैरह देख सकते हो, और इसका वजन सर, ठीक है, udder quality, face quality sir, ठीक है, नी-, नीचे से मिल्क वेन देखोगे सर आप, आंचलों का प्रॉपर गैप सर, ठीक है, घुटनों के ऊपर का अडर है सर, ठीक है, क्वालिटी वगैरह आपके सर सामने सारी।
ठीक है जी।
बाकी सर ऐसी बात है, जो आज कोटा जा रही है ना सर, वो क्रॉस ब्रीड की जा रही है सर, और पाँच गए जा रही है कोटा, ठीक है। और एवरेज रेट की बात करूँ सर, फोर्टी फाइव से लेके फिफ्टी तक का एवरेज रेट दिया है। और दूध मिल्क की बात करूँ, ट्वेंटी लीटर के आसपास का दूध है सर, ठीक है। बाकी कोई कंप्लेंट बात वाली बात नहीं है। आपको यदि भी किसी भी भाई को, किसान भाई को मेरा नंबर चाहिए या पर, अ, कस्टमर का नंबर चाहिए, विजय ठाकर जी नाम है उनका, आप उनसे बात भी कर सकते हैं। रसगुल्ले का काम है उनका, बीकानेरी रसगुल्ले के नाम से काम है उनका, ठीक है सर। आप देखोगे, आप उधर जाके भी देखोगे, हमारे को एक साल हो गया उधर माल भेजते हुए। ऐसी बात नहीं कि फर्स्ट टाइम भेज रहे हैं, कोटा एक एक साल हो गया मेरे को माल भेजते हुए। 500 गाय का उनका टारगेट है, 500 गाय लेनी है उन्होंने, कल भी बात हुई थी हमारी, ठीक है सर। और ऐसी बात नहीं, यदि हमारे पर भरोसा बना हुआ है ना सर, इसीलिए हमारे से माल खरीद रहे हैं। और यदि दूध में अच्छा अच्छी चीज़ अच्छा जानवर देंगे तो ही कस्टमर, नॉर्मल सी बात है सर कि हमारे साथ काम में मतलब कि बिजनेस करेंगे सर। ये सर सेकंड में है अभी, दांतों में सर चार दांत अभी।
दांतों में सेल हुई है या सेल के लिए है?
नहीं सेल हुई है सर, ये कोटा जा रही है, क्रॉस ब्रीड है सर।
कितने दूध की है
दूध सर इसके लिए पास अभी सोलह लीटर है, अभी सोलह लीटर अभी खीस है सर।
और किस रेट पे, किस रेट पे सेल करी है?
ये सर फोर्टी एट में सेल करी है सर।
ये क्रॉस है।
जी सर, क्रॉस ब्रीड में सर, अडर क्वालिटी सर, और इसकी जो स्वभाव की बात करें बिल्कुल शांत स्वभाव की सर, ठीक है। अडर क्वालिटी, आंचलों का गैप सर, ठीक है। और अभी रेडी है सोलह लीटर खीस। उन्होंने गाबनी हमारे से खरीदी थी, अभी यहाँ पे जन गई थी, दो तीन दिन हो गए उनको मतलब कि गाय खरीदी हुई को, ठीक है सर। अभी सोलह लीटर उनको रेडी है इसके पास। बाकी क्वालिटी वगैरह सर आप देख सकते हो, दूध वाली चीज़ है, कोई ऐसी शांत स्वभाव की कोई गर्म नहीं है। कह देते हैं कि क्रॉस ब्रीड में गर्म स्वभाव की होती है, ऐसी कोई बात नहीं है।
इस गाय का क्या बैकग्राउंड है जी?
ये सर फर्स्ट इलेक्टेशन में है सर।
अभी फर्स्ट में है।
जी सर, दो दांत अभी सर मुंह से। ये दूध सर हमने तो सोलह सत्रह लीटर की कह के दी है सर।
कितने दूध की रहेगी जी? सेल कर दीजिए अभी।
जी अभी पर अभी जनी हुई है सर, ये Milking इनकी की हुई है।
कितना दूध है अभी?
अभी तेरह चौदह लीटर खीस तैयार है अभी सर इनके पास।
उनको दिखाइए Milking.
हाँ बिल्कुल सर।
और किस रेट पे सेल करी है?
फोर्टी फाइव में सेल की है सर।
ठीक है जी।
हाँ अडर क्वालिटी वगैरह सर, हाइट इसकी देखोगे सर, आप देखोगे पार्टनर के साथ देखोगे तो हाइट आपको दिख जाएगी। बाकी मुंह से दो दांत है सर अभी। कलर वगैरह, प्रिंट, इसका आंचलों का गैप सर, अडर क्वालिटी सारी चीज़ आपके सामने है सर। अभी सर हम आपको जो गाड़ी लोड हो रही है उसकी भी आपको दिखाएंगे, अंदर से भी दिखाएंगे। मैट वगैरह लिया है उन्होंने, विजय जी ने आपको दिखा देते हैं सर। अंदर मिट्टी वगैरह डली हुई है अंदर, कंप्लेंट वाली कोई बात ही नहीं है सर, हमारी फुल गारंटी होती है जब तक उनके पास नहीं पहुंचे जाती, बिल्कुल हमारी गारंटी वाली बात है सर। ऐसी कोई कंप्लेंट आने की कोई गुंजाइश नहीं है। मैट भी उन्होंने उन्होंने हमारे से खरीदे हैं, हमारे से तो नहीं खरीदे, कह सकते हैं कि सर उनको खरीद के दिए, ठीक है। और देखोगे सर मिट्टी की बिल्कुल रेता इसमें डाला हुआ है, तकरीबन आ, एक फुट के तकरीबन डाला हुआ है, ठीक है। और बांधने की कोई सा, एक साथ में केयर टेकर जाएगा सर, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, घर तक पहुंचने की जिम्मेवारी हमारी रहेगी सर।
तो किसान भाइयों जी गायें लोड हो रही है, जैसा कि आपको बताया था वीडियो बनने के बाद गायें लोड कर दी जाएगी। इधर जो गायें बिकी थी राजस्थान के लिए वो गाड़ी पे लोड हो रही है और ऐसे गायें लोड करी जाती है। ये गाड़ी राजस्थान जा रही है, वीडियो के शुरू में आपको दिखाया था। और अभी चार पांच गायें हैं जो इस गाड़ी में लोड करी जाएगी। ये देखो जो गाड़ी का डाला है, जो माटी होनी चाहिए उसके बिल्कुल लेवल पे होनी चाहिए ताकि गाय यहाँ पे आ जाए, गाय का पैर मत फिसले। और ये देखो ऐसे गाड़ी में गायें लगा दी जाती है। दो गायें आगे लग चुकी है और बाकी गायें पीछे लगाएंगे, बच्चे उनके आगे कर रखे हैं। ये होता है लोडिंग करने का प्रोसीजर। और नीचे माटी जरूरी है।
तो ऐसे गाड़ी लोड की जाती है, ये देख सकते हो। तरसेम भाई, आप कुछ कहना चाहो?
सर बस सही चीज़ तो ये है कि सर हर एक आदमी को ये चीज़ पता भी नहीं होती लोडिंग कैसे करते, जरूरी पता।
भी लोडिंग कैसे करनी है
जैसे ये तीन गाय लगेगी सर, आगे आगे तीन गाय लगेगी, ये आप इसमें मिलके खड़ जाएंगी सर।
आगे।
जब ब्रेक वगैरह लगेगी तो ऐसे हिले जुलेगी नहीं।
तो ये तो राजस्थान जा रही है, मतलब इतनी ज़्यादा दूर नहीं, जैसे गाड़ी स्पेशल तैयार करनी पड़ती है Maharashtra के लिए, Kerala के लिए ना।
नहीं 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 सर, ये ज़्यादा दूर नहीं है, एक रात में पहुंच जाएगी सर।
हाँ, जैसे ज़्यादा स्टॉपेज आए फिर तो गाड़ी स्पेशल तैयार होती है ना।
अभी सर इन्होंने बिल्कुल स्पेशल तैयार होती है सर। बाकी इनको सब अभी खाना दाना अभी सारा कुछ रेडी है, Milking इनकी की हुई है।
हाँ,
सुबह जाके ये गाय उतर जाएगी और मिल्क नहीं स्टॉप तो आएगी नहीं, सीधी जाके घर पे उतरेगी जी।
एक स्टॉपेज आएगा, आएगा ही नहीं, ठीक है, तभी इतनी तैयारी नहीं करते गाड़ी की ना,
बिल्कुल बिल्कुल। बाकी मिट्टी वगैरह बिल्कुल जरूरी है सर, क्योंकि रास्ते में जैसे बाथरूम हो गया,
वो तो जरूरी है। हाँ, नहीं तो वैसे मतलब तीन चार स्टॉपेज आते हैं, तीन चार दिन रात लगती है, वो तो फिर आगे फीड रखते हो आप, है ना?
दूर में तो आते सर। जी सर, आगे फीड वगैरह स्पेशल मंजा जो चारपाई लगी होती है आगे
बस फिर इनको तो खिला दी, सुबह घर जाकर खा लेंगे।
सुबह घर जाके खाएंगे सर।
ठीक है, और कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए आपको?
बाकी सर बांधने की सबसे बड़ी बात होती है, बांधना अच्छे से बांधना हर एक आदमी को नहीं आता। जो काऊ का काम करते हैं, गाय का काम करते हैं सर, वो आते हैं, ठीक है सर। और दूसरी बात है बच्चे को अच्छे से बांधना, ठीक है सर, नीचे से, क्योंकि ऐसा होता है कई बार कि बच्चे को अच्छे से बांधने, बच्चा रास्ते में खुल जाए तो पैरों के नीचे आ सकता है सर, ठीक है सर। ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, अच्छे से बांधे बांधना चाहिए सर। मिट्टी वगैरह जरूर चाहिए। सभी किसान भाइयों से बताना चाहूँगा कि मिट्टी ही नीचे लगाएं, ठीक है सर। मिट्टी में कोई जैसे गीला वगैरह नहीं होता, ठीक है। और जो जब गाय लोड होती है तो जैसे इसका देखो सर, ये डाला, इसको ये प्रॉपर सीधा होना चाहिए सर। कई बार होता है कि ऊंचा हो जाता है, गाय फिसल कर कोई नुकसान हो सकता है सर। ये चीज़ों का खासकर ध्यान होना चाहिए इसमें। जी सर, एक बात मैं आपको निर्मल जी आपको बताना चाहूँगा कि मेरी कस्टमर से बात हुई थी, कल भी हुई थी कस्टमर से। कई बार होता है कि कस्टमर को ना सर खर्चे नहीं बताए जाते इधर के, जो खर्चे होते हैं, जो वैसे अपना जो भी कस्टमर आते हैं वो अपना बजट के हिसाब से, जैसे हमने बता दिया कि यार आपको 20 लीटर की गाय पचास हज़ार में मिल रही है, वो पाँच गाय के हिसाब से पैसा ले लेगा और एक लगा लो कि गाड़ी का किराया ले लिया, ठीक है। पर मैं सभी किसान भाइयों से, कस्टमर से बताना चाहूँगा कि इधर आके भी सभी को खर्चे पड़ते हैं, ठीक है, कि आपको कोई परेशानी ना आए। लोकल किराया पड़ता है सर। एक तो मैं आपको सभी को बताना चाहूँगा, यदि हम आप जैसे हमारे फार्म से खरीद रहे हो गाय, हमारे फार्म से तो आपको ना ही तो इसमें कोई हमारा कमीशन लगना है सर, ठीक है। दूसरी बात, इधर से ना ही कोई आपको गाड़ी का किराया लगना है, ठीक है सर। कई होते हैं कि आप किसी के पास जाते हो, गाय अदर फार्म से खरीदते हो सर, ठीक है, आपको बताया नहीं, एक पहले तो दो हज़ार रुपया हम भी लेते हैं, मैं नहीं कहता कि हम नहीं लेते, जो अदर फार्म से लेते हैं दो हज़ार रुपया कमीशन तो एक गाय का लेते हैं सर, ठीक है, गाँव में से। और हाँ जी सर, हम भी लेते हैं, ऐसी कोई बात नहीं, मैं नहीं कहूँगा कि और लेते हैं, मैं नहीं लेता, मैं भी लेता हूँ।
आप भी लेते हो? और किराया क्या कह रहे थे?
और किराए की बात बताना चाहूँगा सर कि जो इधर फार्म से लेते हो फिर तो सर इधर से सारा माल हो गया, तो आपको लोकल किराया जो माल सब सारा माल एक ही जगह इकट्ठा करेंगे वो आपको नहीं देना पड़ेगा। यदि हम अलग अलग फार्मों से जाके खरीदते हैं तो वो आपको किराया अलग अलग, जैसे एक एक दस गाय लिया आपने तो अलग अलग दस गाय का आपको वो भी खर्चा पड़ेगा। तकरीबन यदि हम ऐसे लगाओ कि एक एक गाय का आप पंद्रह सौ के एवरेज ही लगाए, दस गाय है तो पंद्रह हज़ार रुपया हो गया। कई बार कस्टमर हमारे पास आते हैं तो हमारे को भी बोल देते हैं कि यार तरसेम भाई ये आपने ये खर्चा नहीं बताया, आपने वो खर्चा नहीं बताया। हमारे से भी मिस्टेक हुई है पहले, ऐसी बात नहीं है, पर मैं अभी सभी किसान भाइयों से बताना चाहूँगा कि आप अपना सारा सिस्टम देखकर जो आपको बोलते हैं वो सर आप पूछ कर आएँ, ठीक है, आपको कोई परेशानी नहीं आए। और दूसरी बात सर, एक जो पशु मंडी का, पशु मंडी का भी आपको वैसे तो सभी को पता ही होगा, सत्रह सौ रुपये पर्ची है मंडी की, ठीक है सर, वो भी लगती है। और हमारा जो मंडी का कमीशन होता है एक हज़ार होता है। कारण क्या है सर, हम ये आपको ये बता रहे हैं कि आप इधर आते हो, आपका बजट कम है, फिर आप ऐसे बोलो कि यार तरसेम भाई ये आपने बताया नहीं, कई आदमी होते हैं कि नहीं बताते, पर मैं किसी भी किसान भाई से कोई भी पर्दा नहीं रखना चाहता ताकि कस्टमर को कोई परेशानी ना आए। और दूसरी बात सर एक और है कि कोई भी आप 40 लीटर या 35 लीटर की गाय ले रहे हो तो प्लीज़ वो जनी हुई लें और Milking करके लें। हमारे पास काफ़ी बार फ़ोन आए हैं, हमारे को बोलते भी हैं कि यार तरसेम भाई हमारे गाय ली थी, इस dairy farm से ली थी, हमारे को 35 लीटर दूध कह के दे दिया, 40 लीटर कह के दूध दे दिया, पर हमारे पास अभी तो वो खाली 20 लीटर पंद्रह लीटर पंद्रह लीटर दूध दे रही है, तो हमारा वहाँ पे रिकॉर्ड ख़राब होता है, ठीक है। तो मैं सभी से कहना चाहूँगा यदि आप इतनी बड़ी गाय ले रहे हैं, इतना पैसा लगा रहे हैं आप, तो प्लीज़ आप Milking करके लो। किसी के बंद, ये कह सकते हैं सर कि बंद ढकन वाला काम होता है, किसी चीज़ का जो बंद है तो उसको हम कुछ भी ऐसे लगा लो सर, जज नहीं कर सकते, कुछ भी हो सकता है उसके अंदर, आपको 45 भी निकल सकता है और 20 भी रह सकता है। तो प्लीज़ मैं सभी किसान भाइयों से कहना चाहूँगा कि आप इसी ऐसा देख कर कहें, आप इतना पैसा 40 गाय, 40 लीटर की गाय है जो आप उस पर एक लाख रुपये, एक लाख बीस हज़ार रुपया लगाते हो, तो आपको फिर पछताना ना पड़े, ठीक है सर। बाकी हमारा नंबर स्क्रीन पे है, किसी भी किसान भाई ने हमारे फार्म पे आना है, ठीक है, मन्नत dairy farm पे, मैं नहीं कहता, आप एक बार आओ, आजमाओ, आके फिर खरीदो सर, ठीक है। एक, एक बार आओगे बिजनेस बढ़ेगा, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि आदमी कैसे हैं, ठीक है सर। बाकी malwa farm पे हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।